साथियों नमस्कार, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel Rahul Siwach में। और आज भाइयों मैं पहुंचा हूं सिसौली गांव में और सामने से जो आप प्लॉट देख रहे हैं भाइयों, जीरो दो सौ अड़तीस गन्ना वैरायटी का है, जो कि एक अप्रैल की बुआई का गन्ना है। और भैया जी ने जो है इसका बहुत ही शानदार प्रबंधन किया आपकी बार में। जैसा कि देखा जा रहा कि जीरो दो सौ अड़तीस गन्ना वैरायटी में आपका भयंकर बीमारी आई। तो मैं इस खेत के सामने दिखा दूँ एक बार, ये खेत भी है दूसरा बिल्कुल सामने ही है, सड़क बीच में है। इसमें ज़बरदस्त बीमारी है, जबकि सामने वाले खेत में कोई बीमारी नहीं है। और भैया जी की बहुत ही ज़बरदस्त गन्ना पेडी भी खड़ी है। तो आज अपने उन किसान भाइयों के लिए जो कि अड़तीस में बिल्कुल फेल हो गए और अब की बार में भयंकर नुकसान उन्हें हुआ जीरो दो सौ अड़तीस में, तो भैया जी ने किस तरीके से इस गन्ने की देखभाल करी, क्या आगे हमारे किसान भाइयों को इसमें बदलाव करने की ज़रूरत है, जो एक आध साल या दो साल ये जीरो दो सौ अड़तीस गन्ना वैरायटी चल जा। और जिस हिसाब से इनका खेत खड़ा भैया जी का, तो भैया जी ने तो कोई नई वैरायटी अभी लगाई नहीं, क्योंकि इन्हें बहुत बढ़िया लग रही है अभी जीरो दो सौ अड़तीस गन्ना वैरायटी। तो अभी सबसे पहले मैं भैया जी से मिलवाऊंगा आपको। ब्रजेश भैया जी के खेत पर हम आए हैं अभी यहाँ सिसौली गाँव में। तो सबसे पहले मैं भैया जी का भी एक बार परिचय करा दूँ। हाँ जी भैया जी, क्या हाल है जी?
जी बढ़िया राहुल भाई।
अच्छा, थोड़ा सा तो एक बार आप अपने बारे में बता दो जी।
बृजेश बालियान, कस्बा सिसौली।
जी। जी।
ये तो राजधानी है बाबा के खेत की, सब पता है।
हाँ राजधानी है, बिल्कुल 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 सही बात है जी।
हाँ जी।
तो भैया जी आप ये बताओ, एक अप्रैल की बुआई बता रहे हैं ना जी?
जी एक अप्रैल की।
अच्छा, आज एक चर्चा हम किसानों के बीच में मतलब एक करना चाह रहे हैं कि जैसे आपने जीरो दो सौ अड़तीस गन्ने की वैरायटी बहुत ही शानदार प्लॉट खड़ा आपका एक अप्रैल में की बुआई के हिसाब से, मतलब अच्छा गन्ना खड़ा जी।
जी। जी।
तो मतलब इसमें किसान अच्छा अच्छा
हमारे सारे खे, सारे खेत ऐसे खड़े जी। अब की बार यूरिया नहीं लगा।
अच्छा, यूरिया लगा, तो यूरिया की जगह क्या करा जी?
यूरिया नहीं लगा। पहली बार यूरिया लगा था, यूरिया की जगह रामबाण लगा रखा दो बार।
अच्छा अच्छा, तो पहले कहीं किसी से पता करा था मतलब, या क्या अनु, अनुभव करा यूरिया?
नहीं, खुद ही पहले अनुभव करा था, एक खेत में यूरिया नहीं लगा था।
अच्छा अच्छा जी।
हाँ, पिछले साल। तो अब की बार किसी भी खेत में यूरिया नहीं लगा।
हाँ, तो यूरिया की जगह फिर क्या लगाया जी?
यूरिया की जगह रामबाण लगा, मिट्टी चढ़ाते बार डाई वगैरह लगा दी थी, बुआई में डाई पोटास लगा दिया था।
जी जी। अच्छा अच्छा, तो यूरिया का बिल्कुल यूज़ नहीं करा?
हाँ। कुछ नहीं करा, बीच में चार स्प्रे करे।
अच्छा, चार स्प्रे करे जी।
हाँ, गांव में से ही दवाई लेके।
तो जी जी, तो भैया जी थोड़ा सा इसका प्रबंधन शुरू से बताऊंगे। भाइयों ट्रेंच विधि का खेत है ये, बयालीस इंची वाला, बयालीस पे है ना जी?
जी।
तो गहराई इसमें कितनी ली थी आपने?
यही होगी डेढ़ फीट के आसपास।
हाँ, डेढ़ फीट तो नहीं, एक एक फीट के लगभग। हाँ, ट्रेंचर से खुद लिकड़वाया कुल मिला के, है ना?
हाँ, इतनी। हम्म हम्म ट्रेंचर से हाँ।
हाँ जी हाँ जी। तो भैया जी इसमें आपने मतलब ऊपर ऊपर का हिस्सा बोया था गन्ने का या साबुत ही एक तरफ से सारी है?
नहीं, एक तरफ से, एक तरफ से सारा।
अच्छा अच्छा, तो बुआई में आपने फिर कौन सी दवाई लगाई थी इसमें?
बाई में तो यही थी आपकी, पोटास था, डाई थी और क्या तो हमने अब की बार यूरिया नहीं लगा।
अच्छा अच्छा। जी। तो भाइयों, बुआई से आगे देखो, पहले मैं एक बार खेत दिखा दूँ आपको। भैया जी ने मिट्टी वगैरह जो है, देखो ये पावर वीडर द्वारा चढ़ी हुई है बीसीएस का पावर वीडर इनके गाँव में है। तो उससे किराए पे चढ़वाई होगी भैया जी?
जी।
अच्छा अच्छा। और भाइयों, बहुत ही शानदार गन्ना खड़ा, ज़बरदस्त हाइट है। और ये देखो, गोड़ा बिल्कुल ऊपर तक हरा है, कोई बीमारी नहीं दिख रही गन्ने में बिल्कुल भी। नहीं, हाइट भी बढ़िया ले रही जी। तो ब्रजेश भाई, सबसे बढ़िया, पहले आप एक ही बात बताओ, आपने जो बुआई में तो कर दिया जी, बुआई से बाद में इसमें फिर आपने किस तरीके से?
जी। इसमें मेढक था जहर वे लगाए एन पी के लगा और बोरोन लगा हाँ फिर इसकी
जी जी। अच्छा अच्छा। जी। मतलब लागत कुल मिलाकर फिट मतलब चौकी दी।
हाँ हाँ फिर इसमें ज़्यादा भी नहीं दे रखी इतनी फिर इसमें पावर कीट कीटनाशक का फंगीसाइड का कीटनाशक का ये सब ये लगाए।
हाँ नहीं, कीटनाशक का ध्यान विशेष रखना पड़ा। हाँ जी हाँ जी। जी जी। कितने स्प्रे लगभग हो गए होंगे इसमें?
इसमें चार स्प्रे हो गए जी।
चार स्प्रे करने पड़े जी।
हाँ जी।
अच्छा अच्छा। बाकी आपने जैसा दूसरे खेत में देखा था पिछले साल तो जिसमें यूरिया लगाया तो उसमें ज़्यादा बीमारी आई मतलब?
जी। बहुत ज़्यादा भयंकर जी।
अच्छा अच्छा। तो अब की बार में कोई यूज़ ही नहीं हुआ यूरिया?
अब की बार यूरिया यूज़ नहीं किया।
अच्छा अच्छा। तो भैया जी एक जानकारी और दो आप।
जी।
पहले आप शादी बुआई कर रहे थे पिछले साल आपकी वीडियो मैंने बनाई थी ट्रेंच पे पिछले साल से ही आए आप प्रॉपर।
जी जी।
तो ट्रेंच के बारे में जी।
नहीं थोड़ा थोड़ा बोरे पिछले दिन कई साल हो गए टेंस तो, तो।
अच्छा अच्छा।
हाँ हाँ। वो खेत उस साइड में थे।
तो थोड़ा थोड़ा अच्छा अच्छा थोड़ा थोड़ा बोल रहे थे।
हाँ हाँ हाँ।
तो एक चीज़ बताओ आप ट्रेंच का मतलब क्या अनुभव करा आपने मतलब शादी से ठीक है वो?
सर्दी से ठीक है जी कैसे भी निकल जाओ आओ बाढ़ स्प्रे भी कैसे कर लो। स्प्रे करने में सहूलियत नुड़ाई गुड़ाई में सब चीज़ में सहूलियत है जी।
हाँ जी हाँ जी। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
गन्ना कटाई में छीलने में सब चीज़ में है।
हर चीज़ में फ़ायदा है जी।
हर चीज़ में जी।
गन्ना उतना नहीं लिकड़ेगा।
गन्ना उतना ही निकलेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। गन्ने पे तो कोई एवरेज में फ़र्क नहीं पड़ता लेकिन काम करने में आसान नहीं हो जा।
नहीं एवरेज बढ़ी सके घट नहीं सकता जी।
हाँ बढ़ी सका जी।
हाँ जी।
तो आपने सारी चौड़ाई बयालीस की ली जी।
जी सारी बयालीस का।
पावर वीडर से सब काम हो जा जी।
हाँ पावर वीडर से सब हो जा।
जी जी जी।
हाँ।
तो जी पावर वीडर आपके यहाँ मतलब है गाँव में कद्दा?
गाँव में है दो तीन हो रहे पर बी सी एस के तो दो ही है।
जी। अच्छा अच्छा। जी जी।
हाँ एक अपने जानने वाले इधर के वो किराए पर कर चलाते हैं उसे।
अच्छा अच्छा तो मिट्टी बढ़िया चल रही है खेत में?
मट्टी बढ़िया चल रही है।
हाँ भाई ये देख लो। खेत में ज़बरदस्त काम हो रहा है और मिट्टी भी ठीक लग रही। लेकिन पावर वीडर द्वारा इतनी मिट्टी चढ़ पाती है कि जोना तो देखो आपको लगवाना पड़ेगा एक।
जी।
ठीक है ना जी?
नहीं।
और भाइयों <clears throat> जीरो दो सौ अड़तीस का बहुत ही शानदार प्लॉट खड़ा। तो भैया जी आप तो फ़िलहाल अभी अड़तीस पे चलोगे जी?
अड़तीस पे
हाँ ना आपको नस पा रही है इसकी?
हाँ नहीं अड़तीस पे चला गया कुछ थोड़ा बहुत कहीं था पैंतीस या ये मिल गया ऐसा थोड़ा बहुत बोल लगे।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अभी तो बीज तैयार करने की ज़रूरत है बस।
हाँ तैयार करने के हैं। पर जब तक ये है हमें लगता कि इसकी बराबर कोई चला जा कोई सा बीज इसकी पकड़ कर ले।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
ये तो अभी क्लियर है जी बिल्कुल। आके
ये भी अब की बार हम तो कम से कम जितना बोगा इसमें सही बोगा एक दो बीघा जो नई वैरायटी मिल गई तो ठीक है नहीं सब यही बोगा।
हाँ नहीं बिल्कुल जब अच्छा खड़ा था उसमें कोई दिक्कत भी नहीं।
हम्म,
हाँ जी तो भाइयों देख लो ब्रजेश भाई ने पूरी जानकारी दे दी आपको। कीटनाशक के इसमें पाँच स्प्रे बताई इन्होंने। और सबसे बड़ा जो इसका कारण रहा खेत का इससे पहले गेहूँ थे ना जी इसमें?
गेहूँ।
हाँ जी। सबसे प्लस पॉइंट में बात गई कि यूरिया का प्रयोग नहीं करा गया जो कि इसके लिए जहर बताया गया इस वैरायटी के लिए। तो उसके लिए इन्होंने देखो नीचे रामबाण भी डाल रखा। यूरिया की जगह ये सिंगल सुपर फास्फेट डाला आपने बस।
जी।
हाँ जी हाँ जी। बाकी अपना एनपीके वगैरह के ऊपर से स्प्रे करते रहे।
ऊपर से स्प्रे कर रखे हैं।
हाँ जी। टॉप ड्रेसिंग में दिया ज़मीन में नहीं दिया कुछ भी। तो भाइयों वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगी, कमेंट करके ज़रूर बताना। नमस्कार।